हेलो दियर स्टूदिंस वेलकम बैक तो माई यूट्यूब चैनल सो बच्छे इस वीडियो दे वीचे सी प्लेस वन दा सैंपल पेपर डिसकस करन जा रहे हैं सो बच्छे हली तक पंजाब बुड वलो पर्टिकुलर जो ब्लू प्रिंट हुन दाया ओ नहीं आया बट साथे सेंपल पेपर तो बच्छे असी estimate लगा सकतियां ऐसे नूँ पता लगजेगा किस Chapter विच वीच व किने marks दे questions आणगे सेंपल पेपर दे घुटिंग लिए बच्छे दे लाना 1st question जिदा light year is a unit of a unit first दा ही question एदा मतलब बच्छे 1st question जड़ाया unit 1 दा ही होएगा क्लेयर हो गया, सो बच्चे सी सारे सेंपल वेपर्स इस तरीके ना डिसकस करांगे, थो और नो बच्चे में आंसर्स वीडियो दे विच हुने दास दांगी, सो प्लीज तुसी स्क्रिंशोट ले सकते हैं, या फिर बच्चे डिस्क्रिप्चन दे विच तुसी मेरे चैनल, टेलिग्रम चैनल तो बच्चे डाउनलोड कर सकते हैं, जो बच्चे टेलिग्रम चैनल यूस कर रहे हैं, अदर वाइस बच्चे में था नो Google दा भी एक लिंक अगर तुसी टेलिग्राम चानल नहीं यूज कार रहे था तुसी डारेक्ट बचियों तो डाउनलोड कार सकते हैं, ठीक है जी, तो ये दे विच बच्चे थोड़े पेपर दे विच जो पेपर दी मार्किंग स्कीम है, वो सबनू पता ही होएगा, कि 1 तो लेके बच्चे 28 त बस थोण अपने कंसेप्ट क्लेर करने पैंगे, और मैक्सिममम रिविजन करनी पाएगी, इना चीज चान्दी, ठीक है जी, तो नेक्स्ट बच्चे 228 मतलब की टोटल होगे, बच्चे थोड़े जड़े एक क्वेशन है, तो सिगिन सकते हैं, सेकेंड क्वेशन 3rd, 4th, 5th, 6, 7, 8, टोटल 7 क्वेशन सा, बच्चे 7 क्वेशन होगे थोड़े 2, 2 मार्क्स थे, इन्टरनल च्वेशन गिवन एना क्वेशन नमबर 2, 3, 7, बच्चे पटिकुलर थोण उदस्या गया या, क्वेशन नमबर 2, 3 और 7 देविच थोण इन्टरनल च्वेशन मिलेगी, इन्ट 15 और 16 बचे 2 थोड़े जड़े या, 55 मार्क्स थे क्वेशन होगे, दोना क्वेशन से विच थोण इन्टरनल च्वेशन मिलेगी, क्लियर हो गया जी, वच्चे अपने जड़ा सी क्वेशन से स्टार्ट कर दिया, पने MCQ स्टार्ट कर दिया, वीडियो नो श्टार्ट कर रह मां थोड़ा estimate हो जवे किस unit दे विचो किन निमाक सा question आ सकते है so first question है बचे unit 1 दा so मैं बचे थे लिख दिन्या unit 1 ताकि थो नू easy रवे किस unit दे विचो questions देड़िया बान रिया first हा बचे this is the most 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 important mcqs data की paper दे विच repeat हों दे chances 80 to 90 percent है ठीक है जी light year is a unit of distance so केदे unit सा बचे है distance दी second हा which of the following quantity is expressed as force per unit area बचे force per unit area असी के नू गयनने हा pressure नू so option number b is a right answer ठीक है so बचे ए थोड़ा unit 7 दा question है जिस तरीके ना बचे मैं लिख रही है इसी तरीके ना तुसी भी लिख सक दिया कि unit 7 दे विचो एक question आ रहा है या किस chapter दे विचो सा कदिया खुद भी बना सा कदिया रचे ठीक है so इसनो तड़े जड़े teachers आ बचे हो भी most probably sample papers नू ही देखके paper set कर दिया हो सगदा किसे sample paper दी help लेके थो ड़जड़ा final paper बना दिता जावे so sample papers बचे तुसी neglect नहीं कारके जाने बिलकुल वी चाड़े के नहीं जाने which of the following is a vector quantity बचे इना विचो केड़ा vector quantity है मत्तब था अनू options पढ़निया ही पैण गया बचे जिद्धा first और second question है न मैं without options पढ़े तो अनू answer दाज़ता कि light year दे जड़े units उन्दे ओ डिस्टेंस है force per unit area के दे equal है force दे equal ए ओचीज़ा है जड़ी सानू definitions तो clear हो गया सानू options पढ़न दी जरूरत नहीं पई third question एदादा question है कि तो अनू options पढ़निया ही पैण किया density किया बचे scalar quantity power किया also scalar quantity work is also scalar quantity but momentum is a vector quantity उनना ने क्या कि इना विचो केड़ा एक vector quantity है so momentum बचे vector quantity है next हा in uniform circular motion अगर कोई object circular motion दे विच uniform circular motion जा रहे है मतलब 40 दी speed दे नाल ही सारा circle complete कर रहे है यह 40 दी speed दे नाल 50 दी speed दे नाल for example सदी बचे संदे आड़े द्वाडे जड़ा या planets कुम रहे है वो कदे अपनी speed कट या वाद नहीं कर दे same speed दे नाल move कर रहे है वो होगी uniform motion which quantity do not remains the same केड़ी quantity है बचे टड़ी same नहीं रंदी ठीक है which quantity do not remains same I think बचे थे radius, velocity, speed so बचे radius जुरूरी नहीं है की same रवे थवाड़ थे so बचे जित्थे भी एक चीजा आते आ रखना जित्थे not लाग जवे so not वाले question जादा तर बचे गलत कर जानती है not मतलब जड़ा नहीं होएगा बाकी सारी answer होण के but कोई एक नहीं होएगा radius था बचे सीम ही रहेगा अगर circular motion आ radius एक पास से जे मानलो 5 cm आता दूसरे पास से भी 5 cm होएगा circle दी property यह है ओवल दी ता सी गल नहीं कर रहे है circular motion आ ठीक है जी radius था सेम होएगा velocity और speed, speed बचे distance over time चो सेम रहेगा but displacement 0 हो जाएगी है so velocity जे डिया displacement over time एथे गड़बड हो सकती है ए निकदे भी सेम रह सकती 0 भी हो सकती है कोई नो कोई value भी हो सकती है so velocity एदा right answer आ गया do not तो त्यान ना रखना है ठीक है next आ जो थोड़ा 5th question है बचे which one of the following statement is incorrect बाकी सारिया statements बचे correct है सिरफ एक statement गलत statement दित्ती हुई या असी गलत statement लबड़नी है ना बाकी options से विचो friction force oppose the relative motion correct है बिल्कुल सही लिख्या हुए नेक्स्ट आ जाओ limiting force of static friction is directly proportional to normal friction एवी बच्चे सी definition दे दारान पढ़ दिया तो एवी बिल्कुल correct है rolling friction is a smaller than sliding friction असी पढ़ते है कि sliding friction is a more than rolling friction हना तो इना ने उल्टा करके लिख्या है smaller लिख्या है यदा मतलब एवी statement सही लिखी हुई या last वाली रह गे हो नसी तियान ना बढ़ांगे coefficient of sliding friction has dimensions of length बच्चे friction या friction हना मतलब force लगरिया newton इदे units होन ये ना की length दे unit meters नी दित्ता हुंदा newton's force दे विचे दित्ता हुंदा incorrect लिख्या होएगा ये दा मतलब जड़ी एक statement गलत हा वो थोड़ा सही answer होएगा clear हो गया जी next आजाओ angle of repose is always कि दी जड़ी angle of friction दे की होएगा सुबच्चे इता सी statement बहुत अच्छे तरीके ना पढ़ देया जिदे विचे सी लिख देया tan alpha is equals to tan mu ठीक है या alpha is equals to mu हमेशा equal आजान दा so equal b option c option equal ठीक है जी next आजाओ if net external force acting on the system of particle is 0 external force अगर 0 होगई external force की होगई थोड़ी 0 असी लिखे जिता है f external थोड़ी की हा 0 हा which of the following quantity remains conserved केड़ी इक quantity या जोड़ी conserve रहेगी so बच्चे सी जड़ा momentum वाला concept पाद चुक या linear momentum वाला कि थोड़ा linear momentum जड़ा या conserve रहेगा ठीक हा so option number a is a right dancer next question हा according to the work energy theorem अगर बच्चे सी work energy theorem दिगाल कर दिया work done by the net force on a particle is equal to the change its so केड़ी इक चींज जड़ी हा बच्चे चींज होएगी जड़ी work energy थोड़ा मा असी last which equation निकाल दिया kinetic final minus kinetic energy initial so kinetic energy दा relation आंदा बच्चे so option number d is the right answer next a man pushes a wall and fails to displace it इक बंदे ने इक कांदनों तका लगाया ठीक हा तुसी अपने अपनों विकंजेडर कार साकते हां कांदनों तका लगाया पर displace मतला उन्हों ओधी जगा तो हला नहीं सके एद्दा दे work done नों असी केड़ा work done कमागे सो त्यान न देखो बच्चे जड़ा work done होंदा हो की होंदा है force into displacement force था तुसी apply कर रहे हैं बट displacement नहीं सड़ी हो रही ठीक है जी सो displacement नहीं हो रही cost theta dot product अटा cost theta गया displacement ही 0 हो आए थे so अगर 0 हो गया ता work done किन ना हो जेगा 0 so no work done कोई भी work नहीं होएगा next आजो when a particle executing simple harmonic motion the restoring force varies with displacement y जड़ी f restoring force हो displacement दे किस तरीके न वेरी करेगा सो असी बच्चे पढ़ चुक्या f is directly proportional to x displacement असी x दे नाल पढ़ चुक्या एथे नाने हलकी जी shade खानी कार देती कैलो थोड़ी जी variables change कार देते x दी जगा दे y ले लिया ठीका आही formula है जो सी बच्चे unit 10 दे विच पढ़ चुक्या है ठीके unit 10 दे विच असी कार चुक्या सो option number a is a right answer so next आजाओ जड़े बच्चे comprehensive the ratification are formed बच्चे ए भी 10th unit दा ही कोशन है ठीके उपर वाला भी बच्चे 10th दा कोशन है 9th 11th भी बच्चे 10th दाया compression और ratification जड़े या बच्चे ए के दी विचान दिया है जदो सी longitudinal waves दी खाल कर दिया so b option longitudinal waves next which of the following physical quantity is represented by the product of moment of inertia and angular velocity so बच्चे unit 5 दा कोशन है ठीके so बच्चे question number 12 है इदा answer आएगा थोड़ा कि physical quantity कोई विड़े रिपर्जेंट कर रही है product of moment of inertia और angular velocity नो आई omega ठीक है एक कितों आ रहे है angular momentum तो आ रिपर्जेंट कर रही है clear हो गया next आजो torque is a rotational analog रोटेशनल एला रोगा बच्चे unit चड़ा 5 दा कोशन है so torque बच्चे इधे torque दिगल किती होई है कि इन्नू rotationally जो दोस्यों नो move कर देया किसी चीज नो होता होदे तो कोई नो कोई force लगाना पाईगा बच्चे ताह जाके जड़िया थोड़ा torque produce होएगा so option number b is a right answer next आजो center of mass बच्चे एवी unit 5 दा कोशन है center of mass वाला is a point एथे वी सानू options पढ़नी है center of mass is a point केड़ा point अधरवाइस तो बच्चे सदी definition ही है center of mass दी where whole mass of the body is supposed to be concentrated अगर बच्चे तुसी definitions बहुत अच्छी तरीके ना learn कितिया हुई या तद आनों पढ़दे सारी पता लग जाना कि एदी option number c जड़ाया right answer है next बच्चे time period of earth satellite बच्चे unit 6 दा कोशन है gravitation दा कि satellite in a circular orbit is independent of time period बच्चे t जड़ाया केड़ी चीज ते depend नहीं करता बच्चे जड़ोसी time period दी गाल कर दिया है radius एदी विच रेडियस भी आन दाया ठीक है फर्स्ट बच्चे mass of satellite दी गाल किती गई है दूसरा radius of its orbit ता mass and radius बच्चे एदी विच रेडियस रेडियस जड़ाया सड़ा नहीं आएगा none of above सो कल्य मास दी गाल किती गई है सो option number a is a right answer सो बच्चे time period दा जड़ा तुसी formula चेक कर सा दिया t is equals to 2 pi under root r plus h divided by gr एथे किते भी मास दी गाल नहीं किती वो कहरी केड़ी चीज ते डिपेंड नहीं करता ते मास दी डिपेंड नहीं करता ठीके ची सो दे अकॉर्डिंगली बच्चे थोड़ा answer आ गया mass of satellite radius ते ते डिपेंड कारी रिया आया next आजो 16 दे उपर the gravitational force between two bodies is conservative so conservative force is a so option number a is a right answer next आजो the perfect gas equation pv is equals to nrt सो बच्चे यता सानू बहुत अच्छी तरीक के ना पताया so यही answer होएगा next आजो बच्चे 18 दे उपर the time period of geostationary satellite is geostationary satellite दा बच्चे एक time period के ना है जिनना एक दिन दे विचे circle को मदा बच्चे geostationary मतलब तर्ती दी जड़ी satellite हा तर्ती सेटलाइट एक दिन दे विचे circle complete कर दिया so चोवी कंटे दे विचे मतलब की 24 hours दे विचे circle complete कर लें दिया next आजो in a simple pendulum अगर आसी पच्चे simple pendulum दिगाल करिये at mean position किसे particular mean position दे उपर तकी होएगा kinetic energy is maximum and potential energy is minimum so option number A is the right answer ठीक है जी next आजो 20th question दे working of hydraulic lift is based on so working बचे hydraulic lift दी जड़ी principle आई या working आउ किस सीज से केड़ी principle बेस्ट है that is Pascal's law next आजो CGS system दे अंदर unit of coefficient of viscosity is बचे जिद्धा मैं था नो explain कर रही है video नो pause कर करके खुद solve करन दी कोशिश करो ताकि रचे थोड़ी concept नालदी नाल clear भी हो जण और doubts भी clear हो जण अगर खुद solve करके देखुँँगे video pause करके खुद answers लगा के देखुँँगे ताँ थोड़ी किन्ने MCQs सही गए और किन्ने MCQs गलत गए और ये बचे practice करन दा या revise करन दा एक बहुत अच्छा तरीका है ठीक है नेक्स आजाओ CGA system दे अंदर unit of coefficient of viscosity is poise ठीक है नेक्स आजाओ 22nd question है the kinetic energy of gas it is assumed that gas molecules जड़े gas molecules हुन दिया बचे उख कलाइड कर दिया एक दूसरी दे नाल so collide elastically next आजाओ 23rd question the process in which the pressure and temperature change but volume remains constant so बच्चे एता definition ही या थोड़ी simple जया question है बच्चे so इन्हों असी की बोल दिया isochloric system so isochloric so option number C is the right answer ठीक है जी next बच्चे साथे true-false है बहुत अच्छी तरीके नाल सी true-false अपने करांगे number 1 is so बच्चे पहला खुद solve कर लो वीडियो नो पाउस कर लो खुद पांचती पांचती solve कर लो बाद वीच अंसर चेक कर ले ना more is number of significant figure more accurate is the measurement बिल्कुल correct लिख्या होया जिनने जादा figures होनगे उनने जादा आसी उन्हों अच्छी तरीके ना measure कर सक दिया 25 ता two vectors are parallel to each other if their cross product is 0 अगर cross product 0 आ ता वो parallel होनगे so बिल्कुल ठीक है बच्चे अगर dot आता perpendicular होईगा cross आता parallel होईगा 25 दे उपर आजो बच्चे अहा 24 वाला जड़ा question है this 25 दिस is the most most important यह चीज अपनी copies यह उपर बहुत वड़ा वड़ा करके लिख लो जदो numerical भी solve कर दें बच्चे numerical भी आ जानदा है चीज ता बच्चे नों यह नहीं पता लागता कि parallel होईगा ता cross product आएगा कि dot आएगा ठीक है so एक confusion देख वड़ा कहलो है गाया so एह points लिख लो next आजो internal energy of an ideal gas is function of temperature only color temperature दी ही थे गल किती जान दी है जदो सी internal energy दी गल कर दी है ता एवी बिलकुल correct है density of water is maximum add 4 degree centigrade this is also true so बच्चे मेरे नोर से विच्वी आगर सुसी मेरे चानल तो ही पड़े होई है ता नोर से विच्वी बच्चे आचीज में mention किती हुई है कि density of water जड़ी है और 4 degree है next आजो the pressure applied to an enclosed liquid is transmitted undimensionally to every portion of the liquid and the walls of containing vessels as statement of Bernoulli's principle केंदे जड़ा pressure applied किता जन्दा किसे enclosed liquid दे अंदर undimensionally हर एक portion दे उपर जो विया बच्चे statement जड़ी वर knowledge theorem ने दित्ती सेगी तो फॉल्स गलत है pascal ने दित्ती सेगी हना सो ए थड़ी होगी statement फॉल्स सो एसी बच्चे साथ mcqs और true-false next आजो बच्चे थड़ी हुन questions आ next two marks दे question है जिदा बच्चे first question है 4 एसा unit से लिखने हा सो बच्चे unit 1 दा question है एसा units लिखने हा ना ले दे question आया होया T1, T2 दिता होया बच्चे ए numerical है यह भी unit 1 दा ही question है so second question हो गया unit 1 दे बिच्चो next आज़ी polygon law vector addition जड़ा की second unit दा question है so यह भी most important question है रजी next आज़ो body starts from rest और बच्चे numerical है यह भी unit second दा question है next is surface tension दिया बच्चे question है surface tension है का बच्चे थोड़ा 7th unit दिया अंदर 7th unit हाँ जी surface tension 7th दा बच्चे thermodynamics दा 8th unit दा question है so बच्चे अपनी marking scheme खुद बना लो ठीक है इस marking scheme दे accordingly तुसी थोड़ा नू पता लागजेगा बच्चे blueprint थोड़ा अपना खुद बना सकते हैं so next आजाओ 4 postulate से लिखने हां बच्चे kinetic theory दे unit 9 दा question है inelastic collision दा question है unit 4 दा question है next unit second दा question है transversal and longitudinal wave बच्चे most most important question है जड़ा की unit 10 दा question है ठीक है जी हुन आजाओ बच्चे 3 marks दी questions 3 marks दे question बच्चे पहला ही question जड़ाया 10th unit दाया then बच्चे ए हैगा थोड़ा 4th unit दा question energy जड़ाया mechanical energy वाला 3 laws of limiting friction बच्चे 3rd that question है असके velocity बच्चे unit number 6 दा question है स्वेदेन आली option numerical दिया बच्चे 6 unit दा ही question है then thermodynamics 8th unit दा question है बच्चे दोनो 8th दे question सा torque वाला question बच्चे ए हैगा थोड़े 5th unit दा question tau is equals to N alpha और बच्चे 5 marks दे question जड़ाया तुसी देख साकते है unit 2 दे विच्चो और Stux law और जड़ाया बच्चे हैगा 7th unit दा ठीक है जी तो इत्तों ही तुसी अपना blueprint बच्चे बना साकते है सो एh PDF बच्चे तुसी description दे विच्चों भी डाउनलोड का साकते है तुसी last विच देख साकते है बच्चे दे answers भी प्रवाइड किते गई है सो सारे questions दी बच्चे अच्छे तरीके ना एक्स्प्लेइन कर देती है अधवाइस बच्चे इत्ते भी mcqs बहुत अच्छे तरीके देनाल जड़ीोदी explanation बहुत अच्छे तरीके देनाल देती गई है फिर भी बच्चे इनाल दी किसे भी mcqs देवेज था अनू कोई डाउट होवे अंसर ना आवे तब अच्छे कमेंट सेक्षन दी विच दे देना तो अनू जड़ीोदी explanation दी वीडियो मिल जेगी जानतो पहला तुसी वीडियोदी लाइक करना है maximum share करना है थेंक्यू सो मच